आज की कहानी का शीर्षक है Neena Mam. बंटी हर दूसरे क्लास में बाहर निकाल दिया जाता। कभी उसका होमवर्क कंप्लीट नहीं होता तो कभी वह कॉपी लाना भूल जाता। दिन पर दिन उसका कॉन्फिडेंस गिरता जा रहा था। किसी तरह वह प्रमोट होकर क्लास सेवेंथ में आ गया। कोर्स बढ़ने के साथ ही एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी बढ़ गई थीं। अब inter class debate, elocutions, essay writing competitions भी स्टार्ट हो गए थे। अगर क्लास में कोई सबसे वीक student था तो वो था बंटी। ना उसका कोई दोस्त था, ना ही कोई teacher उसे पसंद करता। फिर उसे मिली Neena Mam. पहले दिन उन्होंने बंटी का नाम पूछा तो वह चुपचाप खड़ा रहा, फिर क्लास के बाहर जाने लगा। Neena Mam ने पूछा कि वह बाहर क्यों जा रहा है तो बंटी का जवाब सुनकर वो सोच में पड़ गई। मैम, हर क्लास में मैं बाहर ही खड़ा रहता हूँ। Neena Mam ने बंटी को अपने पास बुलाया, उसे चौक दी और ब्लैक बोर्ड पर अपना नाम लिखने को कहा। बंटी ने डरते डरते अपना नाम लिखा तो मैम ने कहा, you have got a good handwriting, और उसकी पीठ थपथपाई। पहली बार तारीफ के शब्द सुन के बंटी को रोना आने लगा। मैम ने कहा, बंटी तुम सबसे आगे बैठो मेरे पास, you are my favourite. Bunty को आज पहली बार आगे बैठने का मौका मिला। मैम जो भी पढ़ाती बंटी बहुत ध्यान से सुनता। Neena Mam पढ़ाई के अलावा बहुत सी बातें बताती। कैसे ढाबे पे काम करने वाला लड़का आईएएस कंपटीशन में सिलेक्ट हो गया। पैरा ओलंपिक्स के लिए पेयर्स के बारे में बताती और कहती, हमें कभी भी हार से डरना नहीं चाहिए। हमें हार का सामना करते करते खुद को इतना स्ट्रांग बनाना है कि हार का डर हमारे अंदर से निकल जाए। जिस दिन हम हारने से डरना छोड़ देंगे तो कामयाब होने से हमें कोई नहीं रोक सकता। छोटे बंटी के मन पर इन बातों ने अमिट छाप छोड़ दी। वो बंटी जो अपना नाम बताने से डरता था वो अब कॉम्पिटिशन्स में पार्ट लेने लगा। वह सेलेक्ट नहीं होता पर उसने हार नहीं मानी। जब भी Neena Mam फ्री होती तो वह उनके पास पहुंच जाता। वो उसे कॉन्फिडेंस के साथ बोलना सिखाती, अपने एक्सप्रेशंस को अपनी स्पीच में पिरोना सिखाती। बंटी देर रात शीशे के सामने खड़े होकर स्पीच प्रैक्टिस करता और इसका नतीजा ये हुआ कि क्लास नाइन्थ में Bunty inter school debate competition में फर्स्ट आया। आज उसने अपने school का नाम रोशन किया था। वह भाग कर Neena Mam के पास गया और एक छोटे बच्चे की तरह उनसे लिपट गया। मैम ने प्यार से बंटी का माथा चूमा और बोली, इट्स जस्ट अ बिगनिंग। खुश तो मैं उस दिन होंगी जब तुम इंडिया को रिप्रेजेंट करोगे।
बंटी की आंखों में आत्मविश्वास की चमक थी। कई साल बीत गए। Neena Mam और जाने कितने टीचर्स ने कितने ही बच्चों की ज़िंदगी संवारी। उन्हें आत्मविश्वास से भर के उनके डर पे विजय दिलाई। टीचर्स का ऋण कोई बच्चा नहीं उतार सकता। आज बंटी बंटी नहीं है, वह मिशन मार्स का लीडिंग साइंटिस्ट है। जब लॉन्चिंग से पहले काउंटडाउन हो रहा था तो Neena Mam अपने छोटे से बंटी को लाइव देख रही थी। मानो कोई बीज उन्होंने सालों पहले रोपा था, वो आज घना पेड़ बन के हज़ारों को छाया दे रहा हो। ये थी मेरी आज की कहानी Neena Mam. आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरा channel laghu kriti। Bye for now.